बहुत सताया तुमने मुझे को, अब तुमको मैं मजा चखाऊंगी, कितनी बार चेताया मैंने, मान जाओ, सुधर जाओ, बहुत हुआ, अब संभल भी जाओ, छोड़ कर इस जूटे लालज को, पहचानो मेरी सुन्दरता को, ये धरती है, ये सुरष्टी है, जो आज हमें चेता रही है, जो कुछ भी आज के समय में इस धरती पर, इस धरा पर चल रहा है, उसको देखते हुए, ये इस धरा की आवाज है, आगे इन्ही पंक्तियों में सुरष्टी कहती है, बहुत जख्म दिये हैं तुमने मुझको, अब और न सहपाऊंगी, अब भी ना मानोगे तुम अगर, तो मैं अपना विक्राल रूप दिखला मुझी, क्यों भूल गया एं मानव तु, मेरे आचल में बड़ा हुआ, मेरे ही अस्तित्व पर, तेरा भविश्य है तिका हुआ, इस प्रत्वी की जो आवाज है, उसको पहचानना होगा, समझना होगा, कि इस धर्ती का, इस धर्ती ने हमें जीवन दिया है, इस धर्ती ने हमें जीना सिखाया है, तो हमने उसकी सुरक्षा भी करनी चाहिए, आगे इनी पंक्तियों में, मैं हूँ तो तू है, क्यूं भूल गया है मानव तू, मान जाओ और सुधर जाओ, बहुत हुआ अब संभल भी जाओ, बहुत ग्लाब संभल भी जाओ, पैसा पैसा करते करते, ना देखा इस हर्याली को, बंजर तुमने बना दिया, मेरी इस सुन्दर धरा को, बहुत सताया तुमने मुझको, अब और न सहपाओंगी, नश्ट करने चला है, मैं अपना विक्राल रूप दिखलाओंगी, ना तुम कुछ करपाओंगे, अब भी वक्त है प्यारे, संभल जाओ, मुझसे तु खिडवार न कर, तु सहज के दिखला मुझको, मैं तुझे सहज कर दिखला मुझको, यह कुछ पंक्तियां, जो इस पर्यवरण दिवस पर, अम्वेरोमेंटल डे पर, आप लोगों के सामने, यहां मैंने प्रस्तुत की, उनको मात्र कुछ पंक्तियां समझ करके, सुन करके, छोड़ा नहीं जा सकता, इन पंक्तियों के पीछे, एक बहुत ही गहन, एक बहुत ही सरल, एक वाक्य छिपा है, इन बातों को, हम लोगों को समझना होगा, कि आज कल, जो भी हम धर्ती पर देख रहे हैं, जो चीजे भी चल रही हैं, वो कहीं न कहीं, इस प्रत्वी को पहुचाए गए, इस धर्ती को पहुचाए गए नुकसान का एक भयावय है, बदलाव भयावय है रूप है, क्योंकि समय एक साइकल है, समय एक चक्र है, जो हमे हमें ये बात समझनी है, हमें ये बात माननी है, हमें अपनी इस प्रत्वी को सहज कर रखना है, संभल कर रखना है, क्योंकि इस प्रत्वी ने हमें जीवन दिया, इस प्रत्वी ने हमें जीना सिखाया, इस प्रत्वी से हमें खौद सारी अपनी जरूरत की चीज़ें मिलती है तो आज की इस पंक्ती में के वल इतना ही फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी अच्छे वाक्तियों के साथ कुछ सहज सिखाने वाले वाक्तियों के साथ